अयोध्या टाइटल सूट के मामले में हमारे साथ आज बात करने के लिए जो रामलला विराजमान पक्ष के वकील हैं सी एस वैद्यनाथन साहब, वो मौजूद हैं। वैद्यनाथन साहब, सबसे पहले तो ये मैं जानना चाहूँगा कि ये जो केस है इसमें ये कानून के जानकार जो लोग हैं वो कह रहे हैं कि जो टाइटल सूट है उसमें आस्था जो है उसने ज़्यादा रोल प्ले किया और आस्था की जीत हुई, टाइटल सूट के मेरिट्स जो है वो कम थे।
नहीं, आस्था का मतलब ये डेटी ने प्लेंटिफ था और जगह राम जन्मस्थान प्लेंटिफ था। कोई इंटरमीडिएरी ऐसा रिप्रेजेंटेटिव होना तो चाहिए, वही उनका रोल था। मगर डेटी तो अपने आप आके बहस नहीं कर सकते हैं, तो हमने on behalf of the deity बहस किया और रिलीफ तो आया। टाइटल सूट 1989 में फाइल हुआ और डेटी उसी वक्त वो प्लेंटिफ लगा। डेटी के लिए कोई ना कोई रिप्रेजेंटेटिव, यशोदानंदन जी जो देवकी नंदन जी थे उस वक्त रिटायर्ड जज, he was the representative. He had at that time a role in the Aastha also, but he gave it up. So Aastha का कोई इसमें मुख्य रो, रोल तो नहीं था।
बात करते हैं अगर जुरिस्डिक्शन एंटिटी की, तो आपका आर्ग्यूमेंट तो रिजेक्ट हो गया था कोर्ट में जहां तक जुरिस्डिक्शन एंटिटी का सवाल है, जो डिस्प्यूटेड विवादित जो जगह है उसको लेकर, उसके बारे में क्या कहें?
नहीं, देखिए, दो प्लेंटिफ थे, एक तो आइडल डेटी, दूसरा जन्मस्थान। फर्स्ट प्लेंटिफ का कोर्ट ने ज्यूरिस्टिक एंटिटी मान लिया। कोर्ट काफ़ी 15-20 रीजंस दिए हैं, उसमें मेन रीज़न ये है ज्यूरिस्टिक एंटिटी हम क्यों मानते हैं, वो तो एक पर्पस पर्पस के लिए करते हैं, मतलब डिवोटीज़ का राइट प्रिसर्व करने के लिए हम डेटी को ज्यूरिस्टिक एंटिटी मानते हैं। जब आइडल या डेटी को मान लिया, फिर जन्मस्थान को अलग इस सेम ज्यूरिस्टिक एंटिटी देने का कोई ज़रूरत नहीं था। और दूसरा, उनका एक और फ्यूचर के लिए कुछ प्रॉब्लम इनविसाज किए हैं, इसीलिए उन्होंने कहा जगह को हम देंगे तो फिर और ऐसे रिलीजियस प्लेसेस का ज्यूरिस्टिक एंटिटी का क्लेम आ सकता है, वो ज़रूरत नहीं। अभी उन्होंने कहा है, मगर फ्यूचर में क्या होगा, अगर ऐसे ज़रूरत पड़ेगा वो फिर देखना पड़ेगा। वैसे नॉर्मली डिवोटीज़ का राइट आइडल जहाँ है या टेम्पल है वो ये असर्ट कर सकते हैं, ज्यूरिस्टिक एंटिटी मान लेते हैं।
लेकिन अगर ये सवाल उठता है कि एक्सक्लूसिव पोजेशन यानी कि जो जिसके पोजीशन में ज़मीन है, तो उसमें ये आर्ग्यूमेंट है कि इसके सबूत नहीं मिले हैं कि वहाँ पर पोजेशन जो है वो मुसलमान पक्ष के पास था। तो क्या ये भी आपका जो है बल स्ट्रॉन्गर होता है, क्योंकि क्या आपके पास भी वो एविडेंस है कि वहाँ पर जो है एक्सक्लूसिव पोजेशन हिंदूज़ का था उस पर?
देखिए, ऐसा है, इंडिया में कहीं पे वर्ल्ड में भी 2000 साल के पहले तो कोई रिटर्न एविडेंस तो नहीं होता है। रिटर्न एविडेंस हमने जो पेश किया था, एडिक्ट ऑन स्टोन, इसमें जो आ, लिखा हुआ था वो तो ट्वेल्थ सेंचुरी का, उसको हमने पेश किया। उसके अलावा जो स्कंद पुराण और बाकी सब चीज़, ट्रैवलॉग, हिस्टोरिकल मटेरियल, इन सब पेश किया। इन सबने माना है कि हिंदूज इस जगह को जन्मस्थान मान के वहाँ वर्शिप किए हैं। बस यही हमारा एविडेंस है और continuous uninterrupted worship at that place, बस इसको मान लिए। हमारा आर्ग्यूमेंट था एक इंटीग्रल यूनिट है, अलग अलग हिस्सा में नहीं कर सकते हैं, उसको उन्होंने माना है। 1855 के पहले इनर कोर्टयार्ड में भी हम वर्शिप कर रहे थे, वो उन्होंने माना है। 1855 के बाद जब ब्रिटिश ने ये कोई डिवीजन करने के लिए, so that there is law and order, कोई डिस्प्यूट ना हो, मुस्लिम्स वहाँ मॉस्क में सेंट्रल डोम के नीचे वर्शिप कर रहे थे और हिंदूज भी वहाँ वर्शिप कर रहे थे।
सेंट्रल डोम के ही नीचे,
मतलब सेंट्रल डोम को उन्होंने that was treated as a mosque and they were worshipping, offering prayers, और हिंदूज भी वहाँ कर रहे थे।
जी।
तो इनर कोर्टयार्ड पे जो कर रहे थे, इसीलिए उन्होंने ब्रिटिश ने डिवाइड किया। उससे पहले हिंदूज वर्शिप कर रहे थे, उन वो तो एविडेंस है, मान लिया। ये आर्टिफिशियल डिवीजन जो बनाया उसके बाद भी हिंदूज वहाँ वर्शिप कर रहे थे, देर वाज एक्सेस, यही एविडेंस पेश किया है।
आपने बात की वहाँ पे वर्शिप की, तो पंद्रह सौ अट्ठाईस और अठारह सौ सत्तावन के बीच में जजमेंट में कहा गया है कि उसमें कोई एविडेंस नहीं मिला नमाज पढ़ने का।
हाँ
आप को क्या लगता है इसमें?
हाँ हाँ उन्होंने मान लिया है। जिलानी साहब खुद आर्ग्यू करने वक्त हाई कोर्ट में ये इसके बारे में एक्सेप्ट किए हैं और यहाँ भी किए हैं, कोई एविडेंस नहीं है। It is only after 1856।
तो 1828 से लेकर उन्नीस सौ बिरानवे तक कोर्ट ने मान लिया है कि यहाँ पे मॉस्क थी और वहाँ पे जो आइडल स्पेस प्लेस किए गए, वहाँ पे रखे गए, वो इलीगल था, डिसेक्रेशन था, ये भी जजमेंट में पाया गया। तो इसको कैसे देखते हैं? दोनों बातें आ रही हैं सामने।
देखिए, वर्शिप आइडल के बिना भी होता था। आइडल हिंदूज के हिसाब से एक सिंबल है। We don't need an idol for worshipping, to show our faith and belief.
जी।
हमें अगर हमारा डिवोशन का जगह वहाँ है, वहाँ जाके हम प्रणाम करते हैं और उसमें सोलस मिल रहा है तो आइडल का कोई ज़रूरत ही नहीं। आइडल किसी ने प्लेस किया है, उस वजह से कोई डिफरेंस नहीं हुआ।
लेकिन अगर फिर कोर्ट ये कह रही है कि 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास और 6 दिसंबर उन्नीस सौ बिरानवे में जो हुआ वो भी इलीगल था, तो इसको मतलब इसको लेकर कंफ्यूजन है क्योंकि अलग अलग तरह से रीड कर रहे हैं लोग इसको, अलग अलग तरह से इसकी व्याख्या कर रहे हैं कि ये।
देखिए 1992 के बारे में तो मेरे हिसाब से कोई ज़रूरत नहीं था except in regard to article 142। मगर आप देखिए सूट कब फाइल हुआ, 1950, 1961, 1989। टाइटल था या नहीं वो उस दिन के मुताबिक देखना चाहिए। उसके बाद जो हुआ है उसका कोई रेलेवेंस ही नहीं सूट सूट में। इस कंट्री में secular country, rule of law है, डेमोक्रेसी है, nobody should take law into their own hands.
जी।
इसीलिए सुप्रीम कोर्ट यूनानिमसली कहा है ये जो दो इंसिडेंट्स हुआ है उसमें people have taken law into their own hands, जो करना नहीं चाहिए था। इसीलिए हम उसके बारे में कोई कंसिडर करके मुस्लिम्स को क्या रिलीफ दे सकते हैं, आर्टिकल 142 के मुताबिक उन्होंने पाँच एकड़ दिए हैं। So I don't think it was necessary for deciding the title suit, but only for giving relief under Article 142.
आपने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट्स का हवाला दिया है, लेकिन वो रिपोर्ट्स भी जो है कंटेस्टेड हैं। लोगों ने उस पर भी सवाल खड़े किए हैं कि जो फ्लोर पे जो मिला, एक्सकेवेशन में मिला वो अलग था, जो फ्लोर पे मिला बाद में मिला जब वो ऑलरेडी टूट गया था, उसके बाद सर्वे हुआ, 92 में डिमोलिश हो गई, उसके बाद से सबके लिए के पास वो जगह थी, कोई भी वहाँ पे कुछ भी रख सकता था। तो ये जो उसमें आप जो चैलेंज किया लोगों ने, तो इसमें कितना दम आपको लगता है कि अलग अलग तरह के जो चीज़ें शो की गई उसमें, फाइंडिंग्स में?
देखिए, पहले तो पहले तो मुस्लिम्स का प्लेंट में क्या कहा था, that mosque had been raised on a vacant land, no structure beneath it. ये तो प्रूव नहीं कर पाया। On the other hand excavation showed extensive structure, तो उनका केस तो नेगेटिव हो गया।
ji.
जब स्ट्रक्चर नीचे दिखाई दिया तब during the course of evidence some historians and archaeologists came and said, no, this is an Eidgah wall.
Ji.
Eidgah wall तो बाकी स्ट्रक्चर तो नहीं होगा, कमरे तो नहीं होगा, एक वॉल होगा। उसको भी कॉन्ट्राडिक्ट किया है एक्सकवेशन में, काफ़ी एक्सटेंसिव कमरे ये सब मिला, मतलब huge structure with pillars etcetera. तो इसके बारे में कोई नहीं कह रहे हैं। जब मुस्लिम्स का case that it was a vacant land has been proved to be incorrect.
Ji.
And when some of the Muslim leaders had prior to excavation said that if any structure is found, then we will not claim this land at all because this land thereafter was not vacant land and a mosque could not have been put up like that.
वैद्यनाथन साहब कह रहे हैं कि पहले मुस्लिम पक्ष के लोगों का कहना था कि अगर इसके नीचे कोई ढांचा वॉल के नीचे नहीं मिला तो फिर हम लोग इस पे जो है ये हमारी ज़मीन है और अगर मिला तो हम अपना क्लेम छोड़ देंगे, ये आप कहना चाह रहे हैं।
हाँ, ये तो उनका स्टेटमेंट भी आया था जो हमने रेफर किया है।
जी जी।
उसके बाद during the course of evidence उन्होंने ये इसको इस्लामिक स्ट्रक्चर तो प्रूव नहीं कर पाया, नॉन इस्लामिक स्ट्रक्चर। तब क्या आर्ग्यूमेंट आया, नो नो ये बुद्धिस्ट या जैन का स्ट्रक्चर हो सकता, टेम्पल हो सकता है। तो इसके बारे में कोई प्लीडिंग नहीं था, कोई एविडेंस नहीं था, वैसे सजेशन और आर्ग्यूमेंट हुआ था। और आप वहाँ देखेंगे तो हिंदू आर्टिफैक्ट्स मिला है और ये सब prove that there was a huge structure and it was a non-Islamic structure.
तो क्या वो मंदिर था या कुछ और था?
नहीं, मंदिर था या नहीं उसका फाइनल कंक्लूसिव प्रूफ उसमें according to the court it has not been, although we argued that it was a temple.
Hmm.
What has been stated is ASI has not conclusively said it was not, it was, हाँ, it was a temple or that the temple was demolished and uh, a mosque was put up.
उसमें रिपोर्ट में एएसआई के
वो बिल्कुल सही है, मगर जो स्ट्रक्चर रेज हुआ वो तो वॉल,
मतलब आप कह रहे हैं कि वो एएसआई की रिपोर्ट में ये कहीं से नहीं आया कि टेम्पल को तोड़कर मस्जिद को बनाया गया।
हाँ हाँ, वो तो वो तो उन्होंने कंक्लूसिव इन्फरेंस तो ड्रॉ नहीं किया उसमें, मगर हमने तो जो मटेरियल मिला है उसके मुताबिक हमने बहस किया कि आप देखिए,
आप भी मानते हैं क्या इस रिपोर्ट को कि ये एएसआई?
मैं मानता हूँ, मगर मेरे हिसाब से जो मटेरियल वहाँ मिला, एक्सकवेशन में मिला, देखिए जो स्ट्रक्चर था, डिस्प्यूटेड स्ट्रक्चर था, उसका कोई फाउंडेशन नहीं था। जो पुराने वॉल्स थे, पुराने दीवार थे, उसके ऊपर रेस किया है, तो ये कैसे हो सकता है? तब मतलब पुराना स्ट्रक्चर था, मगर whether it was a temple on the basis of artifacts, ये कॉन्टेक्चुअल इन्फरेंस ड्रॉ करना पड़ता है।